मद्रप्रदेश की छतरपुर जोला पुलिस ने बागिश्वर धाम के पिठा धीश्वर धिरेंदे किर्श्वर श्रास्त्री के छोटे भाई श्वारफ उप शाली ग्राम गर्ग के खिलाब S.C.S.T. Act के तहर केस दर्च कर लिया है छोटे महराज के नाम से फेमर शाली ग्राम पर आरोप है कि उन्होंने एक शादी समारों में घुसकर दलित परिवार को तमंचे की नोग पर धमकाया जाति सूचक गालिया दी और मारपीट भी की है घटना छतरपुर जिले के गंढ़ा गाउं की है 11 फरवरी को गाउं के एक दलित परिवार की बेटी का विवासमारों आयूजित हो रहा था उसी दोरान रात करी बारा बजे के आसपास बागिश्वर धाम के पिठा धीश्वर पंडित धिरेंदर किष्ण शास्त्री का छोटा भाई शाली ग्राम गर्ग विवासमारों में पहुँचे और लोकों से गाली गलोच और मारपीट करने लगे इस दोरान सिगरेट मुँ में फसाए और शराब के नशे में शाली ग्राम ने महिलाओं से अभदरता की और देशी कट्टा दिखा कर जान से मारने की धमकी भी दी इसके साथ ही उसने हवाई फाइडिंग भी की और शादी को रोकने की कोशिश भी की जिस कारण बाराती देहशत में आ गए और खाना पीना खा कर वापस अपने गाउं अक्टोह दोट गए वीडियो में साफ दिखाई दे रहा है कि शाली ग्राम अपने मुँ में सिगरेट दबाये और हाथ में तमंचे लेकर लोगों को धमका रहे हैं गंदी गंदी गालिया दे रहे हैं साथी एक शक्स को पकड़ कर मारपीट करने की कोशिश भी कर रहे हैं और कह रहे हैं कि राई बुंदेल खंड की लोक निर्त नहीं चलेगी इस गड़ा गाउं में बजेगा तो सिर्फ बागिश्वर धाम का गाना उस समय वहां मौजूद लोगों ने बागिश्वर धाम का गाना बजाने से मना किया तो इस आरोपी ने लोगों के साथ अभधरता करना शुरू कर दिया वीडियो वारर होने के बाद बठिंडा थाना पुलिस हरकत में आई और आरोपी के खिलाब भारतिय दंड सहिता की तमाम धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया है आपको बता दे कि SCST एक्ट के तहट केस दर्ज होते ही गिरफतारी का प्रवधान है आरोपी को अगरीम जमानत भी नहीं मिलती है हाई कोर्ट से ही नियमी जमानत मिल सकती है वही SCST मामले में जाज इंस्पेक्टर रैंक के पुलिस अफसर करते हैं इस मामले की सुनवाई सिर्फ स्पेशल कोर्ट में होने का प्रवधान है अब देखना यह है कि गढ़ा गाउं वाले मामले में धिरेंड शास्त्री के शालिग्राम गर्ग की गिरफतारी कब होती है